आपको कुछ चीजें पहले अपने inorganic chemistry के बारे में बताना चाहता हूं कि बच्चों को प्रॉब्लम क्या होती है और क्या उसका समाधान है। तो देखते हैं कि why maximum student ignore the inorganic chemistry. ज्यादा बच्चे इग्नोर क्यों करते हैं inorganic chemistry को, क्यों वो इसको करना नहीं चाहते, क्यों सारे दिन वो अपनी जूलॉजी, बॉटनी, फिजिक्स और दूसरी केमिस्ट्री पढ़ते हैं लेकिन inorganic chemistry को सबसे बाद में रखते हैं, क्यों आखिर ऐसा? देखते हैं इसके क्या रीजन है। पहला रीजन है कि रट्टा लगाना होता है, याद करना होता है, मगअप करना होता है, ये है ये है, आपको याद करना है, बस रट्टा लगाना है हमें। तो पहले तो बच्चों को लगता है यार रट्टा लगाना है, जो बच्चे मगअप करने की बहुत अच्छी कैपेबिलिटी रखते हैं उनके लिए अच्छा है, लेकिन जो बच्चे याद नहीं कर पाते उन लोगों को लगता है यार ये तो अपने बस का है नहीं, इसमें तो बहुत रट्टा लगाना है, हमसे नहीं हो पाएगा। दूसरा क्या, इतनी रिएक्शंस हैं, इतनी रिएक्शन, जैसे हर चैप्टर में 200, 300, 400 रिएक्शंस हैं, कौन याद रखेगा यार, इतनी रिएक्शन कैसे याद रखेंगे, हैं? तो वो प्रॉब्लम आ जाती है। और तीसरा क्या है, कुछ भी कॉन्सेप्ट कहीं भी लग जाता है, जो कॉन्सेप्ट एक जगह लगा वो उसी चैप्टर में दूसरी जगह नहीं लगता। जैसे कि कई बार सॉल्युबिलिटी पढ़ाते हुए बोलते हैं कि भाई इसकी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा है, और कई बार बोलते हैं इसकी लैटिस एनर्जी ज्यादा है। कई बार सॉल्युबिलिटी हाइड्रेशन एनर्जी से एक्सप्लेन करते हैं और कई बार सॉल्युबिलिटी लैटिस एनर्जी से एक्सप्लेन करते हैं। तो बच्चा पजल्ड है कि यार कौन सा कॉन्सेप्ट कहां पे लगाया है, ये क्या चीज है। तो इसलिए कई सारे बच्चे इसको इग्नोर करने की कोशिश करते हैं। और क्या है, कंफ्यूजन बहुत है, बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन है कि ये बनेगा, ए और बी की रिएक्शन कराई तो सी और डी क्यों बना, ई भी तो बन सकता था, यही क्यों बना, कंसंट्रेटेड लिया तो ये बन गया, डाइल्यूट लिया तो ये बन गया, एक्सेस में लिया तो कुछ और बन गया। इतना ज्यादा कंफ्यूजन है। Same reactant will give several parallel reaction and sometime series reaction also. तो कैसे इन सबको याद किया जाए? तो बच्चे क्या करते हैं, थोड़े से परेशान हो जाते हैं और वो इस पार्ट को इग्नोर करते हैं। और देखते हैं कि सब कुछ भूल जाते हैं। आपने याद तो किया, ठीक है, आपका एग्जाम है, आपने याद तो कर लिया, सब कुछ रट लिया, लेकिन क्या हुआ, दो दिन के बाद सारा कुछ साफ, जैसे पेट सफा ऐसी आपका दिमाग में सब कुछ सफा, तो कुछ भी याद नहीं रहता। याद कर भी लें लेकिन बेनिफिट क्या है, हमें चार दिन बाद फिर से भूलना है, तो बच्चे भूल जाते हैं, इसलिए उसको इग्नोर करते हैं। और क्या है, इसको लास्ट में याद करेंगे, इसको सबसे बाद में करेंगे, एग्जामिनेशन से बस पांच छह दिन पहले एकदम से चमत्कार होगा, दिमाग में मां सरस्वती आ जाएंगी और सारा कुछ याद कर लेंगे। बच्चे ऐसा सोचते हैं कि इसको लास्ट में जाके करेंगे, इसमें लास्ट को प्रिपेयर, इसको लास्ट में प्रिपेयर करेंगे, लेकिन बेटा मैं बताता हूं वो लास्ट कभी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि लास्ट में जब आपका एग्जामिनेशन होगा तो उससे दो तीन दिन पहले आपके पास दो ऑप्शन होंगे, या तो आप नई चीज पढ़ो, inorganic chemistry जो आपको कभी अच्छी नहीं लगी, या तो वो पढ़ लो, या फिर जो आपको ऑलरेडी आता है, जो आपने ऑलरेडी कर रखा है उसका रिवीजन कर लो। तो बच्चे मैक्सिमम क्या करते हैं, वो उस पार्ट पे ज्यादा फोकस करते हैं जो उनको आता है। inorganic chemistry वो सोचते हैं इसको छोड़ दो यार, इससे तो होगा ही नहीं। तो बेटा ये थोड़ा सा है, जैसे मैंने लिखा है, इसको लास्ट में याद करेंगे और वो दिन नहीं आता। क्यों नहीं आता? क्योंकि लास्ट दिनों में आपको लगता है कि नया याद करने में कोई फायदा नहीं है, होगा ही नहीं, inorganic chemistry होगी नहीं, और अच्छा है कि जो आता है उसी को रिवाइज कर लें। तो बेटा एट द, अगर आप ये सोचते हो कि लास्ट में करेंगे तो बेटा वो लास्ट कभी नहीं आता। जब मैं स्टूडेंट था तो शायद मेरी भी थिंकिंग यही होगी कि लास्ट में कर लेंगे, लेकिन लास्ट में कभी भी प्रिपरेशन नहीं हो पाती, क्योंकि लास्ट में इतना प्रेशर होता है, जिसकी वजह से हम कोई नई चीज करने की कोशिश नहीं करते। हम क्या करते हैं कि जो आता है यार उसी को रिवाइज कर लो, जो अच्छा है उसको और अच्छा कर लो, और नई चीज में कोई भरोसा नहीं यार, अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है, बुरा हो गया तो क्या होएगा हमारे सिलेक्शन का। तो बच्चे इसलिए इसको छोड़ देते हैं और इसी वजह से that's how you leave inorganic chemistry. लेकिन बेटा ये जो inorganic chemistry है ये एक चमत्कारी थिंग है, एक बहुत ही बड़ा इसमें चमत्कार छुपा हुआ है, बहुत ही ज्यादा स्पेशल है। क्यों, उसको भी देखते हैं, but still it is very very special. Why, let's see. Most scoring, most scoring क्यों? क्योंकि बेटा जब आपके सामने क्वेश्चन पेपर आता है तो आपने क्वेश्चन पढ़ा, क्वेश्चन था what is the hybridization of CH4, carbon in CH4। तो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या आपको कॉपी और पेन उठा के सॉल्व करना पड़ेगा? आप इसमें फॉर्मूला लिखोगे, okay, what is the reaction of Cl2 in the concentrated NaOH। अब इसको क्या आप वहां पे सॉल्व करोगे, फॉर्मूला लगाओगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे? नहीं, उस रिएक्शन को पढ़ते ही, उस क्वेश्चन को पढ़ते ही अगेन आपको सडनली स्ट्राइक होगा, या तो ये क्वेश्चन मुझे अटेम्प्ट करना है, या तो ये आता है या फिर ये नहीं आता। टाइम वेस्ट करने का वहां पे कोई भी मतलब नहीं है। तो अगर आपको आता है आपने उसको ठीक किया, नहीं आता तो उसमें दिमाग लगाने का कोई भी फायदा नहीं है। मतलब विद इन 2 और 3 second you will come to know that I have to attempt it और I have to skip it. तो बेटा बहुत ही जल्दी से आप क्या करते हो, बड़े आराम से आप सीधे क्वेश्चन टिक करते हो, जिसे कि देखते हैं it is most scoring. If you know then plus 4 and if you don't know then 0। इसमें ऐसा नहीं है कि कभी भी आपको नेगेटिव मार्क्स आए। अब जैसे कोई फैक्चुअल क्वेश्चन है तो या तो आप इसको करिए, अगर आता है तो करिए प्लस 4, अगर नहीं आता है तो उसमें दिमाग क्यों लगा रहे हो बेटा, आगे बढ़ो, हो सकता है आगे वाला क्वेश्चन इजी हो, टाइम वेस्ट नहीं करना, आपके पास टाइम नहीं है। फिर देखते हैं और क्या होता है, no time to waste. As you read the question you come to know कि आपको आता है या फिर आपको नहीं आता है। अगर आपको आता है अटेम्प्ट करिए, अदरवाइज सिंपल स्किप इट। दूसरा क्वेश्चन करते हैं, दूसरा क्वेश्चन अच्छा होगा, हर क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं होता, अगला क्वेश्चन अच्छा होगा, इजी होगा, उसको सॉल्व करेंगे। उसके बाद जो दूसरे पार्ट हैं, जो दूसरे पार्ट हैं जैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, फिजिकल केमिस्ट्री है, उसमें क्या होएगा, क्वेश्चन आया फिजिकल केमिस्ट्री का, आपने फार्मूला याद किया, फार्मूला याद करने के बाद वैल्यू पुट करी, सॉल्व कर रहे हो, सॉल्व कर रहे हो, सॉल्व कर रहे हो, हो सकता है थोड़ी देर के बाद पता चला यार ये तो गलत हो गया, या तो मेरे को कॉन्सेप्ट ही नहीं आता, मैंने गलत फार्मूला लगा दिया, न्यूमेरिकल में कुछ प्रॉब्लम है, कैलकुलेशन नहीं हो पा रही है, आपने टाइम वेस्ट कर रहे हो। क्वेश्चन आ गया मैकेनिज्म, कैनिज़ारो रिएक्शन, एल्डोल कंडेंसेशन, कुछ भी आ गया, सॉल्व करे पड़े हो, मैकेनिज्म लगाए पड़े हो, यहाँ पे अटैक होगा इलेक्ट्रोफाइल का, यहाँ पे अटैक होगा न्यूक्लियोफाइल का, गलती होने के चांसेस हैं। जब आप सॉल्व करते हो तो पता चलता है यार ये क्वेश्चन तो मुझे आता ही नहीं था, देखने में हलवा था, लेकिन असल में ये बहुत ही डरावना खतरनाक क्वेश्चन था, छोड़ने लायक, लेकिन आपने उसको अटेम्प्ट कर लिया, आपने उसमें 2 और 3 मिनट लगा दिए, आपने वहां पे अपना टाइम वेस्ट किया, और एट द एंड क्या होगा, या तो आप उस क्वेश्चन को छोड़ दोगे अगर आप स्मार्ट हो तो उस क्वेश्चन को छोड़ दोगे, लेकिन अगर आप इमोशनल हो तो आपको लगे यार दो से तीन मिनट वेस्ट कर दिए, इसको छोड़ना क्यों है, तुक्का लगा दो, स्मार्ट गैस लगा दो, यही होएगा, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ, यही है। ओके, और आपने तुक्का लगा दिया तो क्या हुआ, आपको उस क्वेश्चन में माइनस वन मिल जाएगा। तो दो तीन मिनट वेस्ट करने के बाद हमें उस क्वेश्चन में माइनस वन आया, जबकि inorganic chemistry में टाइम कुछ भी नहीं लगा, या तो आता है या फिर नहीं आता है, नहीं आता है छोड़ दो, आता है अटेम्प्ट करो, नहीं आता है निगेटिव का तो कोई चांस ही नहीं है। तो इसीलिए बेटा inorganic chemistry बहुत ही बढ़िया केमिस्ट्री है, बहुत ही बढ़िया सब्जेक्ट है। आपको ऐसा नहीं होगा जैसे inorganic chemistry कभी उस दोस्त की तरह नहीं आती, उस दोस्त की तरह नहीं है जो आएगा गले लगाएगा और बाद में बीच में खंजर घूम जाएगा, ऐसा नहीं है। Inorganic chemistry बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही सिंपल, बहुत ही जेंटलमैन है। क्यों? क्योंकि ये आपको कभी भी निगेटिव मार्क्स देने की कोशिश नहीं करती, या तो आता है या फिर नहीं आता है, आता है अटेम्प्ट करिए, नहीं आता है छोड़ दीजिए। तो जैसे in the other part after attempting two to three minutes, आप सॉल्व करते हो question after two to three minute, you come to know कि आपको नहीं आता है और अपना टाइम और आपने टाइम वेस्ट कर दिया। उस केस में क्या करोगे, हो सकता है कि आप तुक्का लगा दो जिससे कि नेगेटिव मार्क्स आ जाए, जो कि बच्चे करते हैं। मैं बताता हूँ, इमोशनल बच्चे होते हैं, वो सोचते हैं यार टाइम वेस्ट कर दिया, अब इसका तो कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा, लगा दो, भगवान का नाम लो, जय बजरंग बली, ओके बी यही है। और ऐसा बच्चे करते हैं तो उनको 110% नेगेटिव मार्क्स आते हैं। ओके बेटा, और जैसे मैंने बताया inorganic chemistry कभी भी उस दोस्त की तरह नहीं है जो देखने में तो बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन जैसी गले मिलेगा, जैसे आप उसको अटेम्प्ट करोगे, वो जो छुरा है वो आपकी पीठ में भोंक देगा। Inorganic chemistry कभी भी ऐसा नहीं करता है। उसके बाद दूसरा क्या प्रॉब्लम है, फिजिकल केमिस्ट्री ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या होता है, जो आपको आता है वो सबको आता है। आपको लगता है यार ये फिजिकल का कॉन्सेप्ट मैंने पढ़ा है, मुझे बहुत अच्छे से आता है, ऑर्गेनिक मैंने बहुत अच्छे से पढ़ी, लेकिन बेटा जो आपने अच्छे से पढ़ा है क्या दूसरा छोड़ के जाएगा? नहीं, दूसरे स्टूडेंट ने भी उसको उतनी ही शिद्दत, उतनी ही मोहब्बत के साथ याद कर रखा है। जो आपको आता है वो सबको आता है, जो आपका सही हुआ वो सबका सही हुआ, तो जो आपका सही हुआ आपको भी प्लस फोर, सबका सही हुआ सबको भी प्लस फोर, तो कंपटीशन कहां रहा? कंपटीशन कहां है बेटा? कंपटीशन तो तब विन करते हैं जबकि कुछ ऐसा आ जाए जो आपको आता हो और बाकी सबको नहीं आता हो। तो उसके लिए कौन सी केमिस्ट्री बेस्ट है, जरा सोचिए। फिजिकल आपको भी आती है, ऑर्गेनिक आपको भी आती है और सबको आती है, लेकिन inorganic chemistry ऐसा पार्ट है जिसको 99% बच्चे इग्नोर करने वाले हैं, वो इसको छोड़ के जाएंगे। लेकिन एक बच्चा जो कि पेन लेके अपनी रातों की नींद बर्बाद करके अगर इसको याद करता है तो at the end 110% inorganic chemistry उसको इतनी लीड दिला देती है कि उसकी जो रैंक, आप मान के चलिए उसको जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिलने वाला था उसको सीधे AIIMS मिलेगा, केवल इस inorganic chemistry की वजह से, क्योंकि आप ही इसको सॉल्व करने वाले हो, बाकी सारे लोग इसको छोड़ के जाएंगे क्योंकि उनको डर है inorganic chemistry का। लेकिन inorganic chemistry वंडरफुल है, इसमें कोई भी नेगेटिव का चांस नहीं, इसमें केवल पॉजिटिव ही आएगा या फिर जीरो आएगा। तो देखिए in other part, Everyone know everything of the remaining chemistry. Whatever question you do correct, the same question other others also do correct. Plus 4 for you also, plus 4 for them also. Then you can't take the lead. आपको विनिंग लीड नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि you and they, okay, you and he or she, you are at the same place. आपको भी जितने मार्क्स हैं उतने मार्क्स उसको है। कहां लीड मिली? कंपटीशन कहां फिनिश हुआ? कंपटीशन तो तब फिनिश होएगा कि कुछ आपको आता हो लेकिन सामने वाले को नहीं आता हो। कंपटीशन तो जीता जाता है तब जब कुछ आपको आता है और किसी को नहीं आता है। एवरीवन इग्नोर inorganic chemistry, ये बच्चों की फितरत है, उनके ब्लड में है, उनके डीएनए में है कि inorganic chemistry नहीं करनी है। But if you do it then it will give you a winning lead. And last point, क्या कर रहा है, क्या कर रहा है inorganic chemistry में? जस्ट एंजॉय करना है। इसका मतलब क्या है मैं आपको बताता हूं बेटा। आपके घर में पापा आपके रसगुल्ला लेके आए, सफेद रसगुल्ला, ठंडा रसगुल्ला, बहुत ही बढ़िया है, बहुत टेस्टी। आप और आपका भाई या फिर आपकी बहन, आप क्या कर रहे हो? आपके भाई ने लिया रसगुल्ला, मुंह में रखा, बोला आहा मजा आ गया, बहुत ही टेस्टी है। और आपने लिया, ओके ये सफेद है, इसमें क्या डाला है, कितनी चीनी डाली है, कितनी देर तला होएगा, कितनी देर ठंडा है। आप खोजी बच्चा बन गए, आप खोज पे लग गए, उसकी बाल की खाल निकाले पड़े हो, निकाले पड़े हो, निकाले पड़े हो, निकाले पड़े हो, ये कितना दिन पुराना है, खराब तो नहीं हो गया, ये है वो है। और आपके भैया ने क्या किया, बस मुंह में रखा और एंजॉय किया। दिमाग नहीं लगाना है अननेसेसरी। यहाँ पे फार्मूले की टेंशन, कौन सा फार्मूला न्यूमेरिकल गलत ना हो जाए, कौन सी मैकेनिज्म गलत ना हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। आपको आता है, मुंह में रखिए, एंजॉय करिए, दिमाग नहीं लगाना। दो तरीके के बच्चे होते हैं, एक खोजी बच्चा और एक एंजॉय करने वाला बच्चा। खोजी बच्चा बाल की खाल निकालता है, जबरदस्ती चीजों को डिफिकल्ट बनाए पड़ा है। मेरे घर में बढ़िया एलसीडी टीवी आया, बड़ा टीवी, इतना बड़ा टीवी, मैंने ऑन किया, अपना फेवरेट चैनल देख रहा हूं, एंजॉय कर रहा हूं। और मेरा भाई या फिर मेरी बहन, उन्होंने खोल के देखा, अरे इसमें है क्या, इसको देखे तो चल कैसे रहा है, खोज कर रहे हैं। खोज करोगे बेटा कुछ नहीं पाओगे। तो करना क्या है, एंजॉय करना है inorganic chemistry को। आप इसको एंजॉय करिए, आपको आता है बहुत बढ़िया बात है, नहीं आता है छोड़िए, इसको एंजॉय करिए। आप बताइए आज की क्लास के बाद आप क्या करोगे? मेरा एक फोटो खींचोगे, है मेरा फोटो लोगे और लिख दोगे साथ में अमित कुमार गौतम, और याद करोगे ओके ये फेस अमित कुमार गौतम, ये फेस अलख पांडे सर का, अच्छा उनका फोटो और उनका नाम याद करोगे, रट्टा मारोगे? नहीं, अपने आप हो जाता है। रास्ते याद करते हो क्या? आपको अपने घर से अपने स्कूल का रास्ता क्या याद करा था? नहीं, चलना सीखा, अपने आप याद हो गया। हनुमान चालीसा क्या रटी? जगदीश जी की भगवान ओम जय जगदीश हरे, क्या आपने याद किया? नहीं, आपने कभी भी याद नहीं किया। आप करते रहे, करते रहे, करते रहे और एक दिन वो आपको अपने आप याद हो गया। इसी तरीके का inorganic chemistry का नेचर है। आप छोड़ोगे कभी नहीं आएगा। आपको केवल पढ़ना है, रीडिंग रीडिंग रीडिंग, केवल याद नहीं करना, दो दो तीन दिन बाद मगअप नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है। आपको क्या करना है, बस खोला और रीड किया, खोला और रीड किया। आप विश्वास मानिए एक दो बार रीड करने के बाद वो बुक, वो कॉन्सेप्ट आपको दोबारा से खोल के देखना नहीं पड़ेगा।